दुनिया की तीन लावारिस पड़े हुए शहर लाश्ट वाला शहर तो भूतो का अड़ा है दोस्तो चाइना में मौझूद इस लावारिस पड़े हुए शहर को देखिए जो कि तक्रिबन 20 सालों से ऐसे ही सुनसान पड़ा हुआ है इस शहर में आपको इका दुका लोगी नजर आएंगे और अगर आप इस चाइना के लावारिस पड़े हुए शहर में जाओगे तो आपको ऐसा लगेगा कि आप अला की दुनिया पे आ चुके हो इस चोटे सा आइलेंड पर बने हुए सानों के लावारिस पड़े हुए शहर में एक समय पर काफी लोग रहा करता था लेकिन किसी कारण के चलते इस शहर से सभी लोग दिरे दिरे करके चले गए आप इस शहर पर आपको पशुपक्षी के अलाब एक भी लोग नजर नहीं आएंगे जो कि ये शहर पूरी तरह से खंडर बन चुका है दोस्ता आप इस जंगल के बीचो भी लावारिस पड़े वो शहर को देखिए जिसे कि आप भूतिया शहर कहा जाता है एक समय पर इस शहर पर 40,000 से भी अधिक लोग बसा हुआ था जो कि आज के समय पर लावारी सर सुनसान पड़ा हुआ है पर ये ऐसी कहानिया जो सुनकर तुम खुश हो जाओगे सेव एक औरत को सपने में भगवान दिखे आदमी चलता रहा तब उसे कुछ गाउवाले दिखे और तब उसे बचाये गया करनाटिका में एक आदमी ने गाय चुराई तर उसने उसे ट्रक में चढ़ानी की कोशिश की तब ही गाय ने उसके गोटे पे बहुत तेज लात मारी वो और पूरे रास्ते उस बिखारी के बारे में सोचती रही और फेस्बुक पर उसकी कहानी डाली कई लोगों ने उस बिखारी के नए घर के लिए पैसे दिये एक आदमी एक होट स्प्रिंग में तैर ने कले गया जैसे वो उसके पास गया उसका पैर फिसल गया और वो सीधा उसके अंदर गिरा उनका खाना खतम हुआ तो वो कच्छुए खाने लगे फिर 40 दिन बाद उन्हें कुछ लोगों ने देखा 1910 में आसाम में एक बच्चे को एक चीता उठा के ले गया तीन साल बाद उस चीते को मारा गया चीते के बच्चे और वो लड़का उसके पास आकर बैढ़ गया और उसने शिकारीयों पर हमला कर दिया शिकारीयों से पकड़ कर उसके ममी पापा के पास ले गए और वो बार-बार भाग जाता था और लोगों की मुर्गिया चुरा कर उन्हें कच्चाई खा जाता था वो उसे एक रसी से बांध कर रखते थे और बाद में उसकी शादी कर दी गए वर्ट वर टू में एक जर्मन सब्वरीन ने एक बिटिश जहाज पर हमला किया सारे सैनिक पानी में डूप गए और एक पूम नम का सैनिक बच गया वो पानी में कूट पड़ा और एक छोटी से नाव पर समुंदरों में तैरता रहा उसके बास बास थोड़ा सा पानी था वो चिडिया मार कर उनसे मशलियां पकड़ता था यानि कि कंकाल बनते हुए देख सके समुदर के बीचो बीच बनी सानोखे कबरस्तान को देखी जहाँ पर पानी के अंदर लोगों को दफनाया जाता है यहाँ दोस्तों पानी के अंदर बनी सानोखे कबरस्तान में मरने के बाद लोगों को एक ताबूद में रखकर उने पानी के अंदर दफना है जो कि बहुत ही आजीबों गरीब है दोस्ते इस बिल्डिंग को देखकर अब बिल्कुल भी फाइविस्टार होटल मत समझना क्योंकि दोस्ते इस बिल्डिंग कोई फाइविस्टार होटल नहीं बलकि कबरिस्टान है जहाँ पर मरने के बाद लोगों को रखा जाता है इस बिल्डिंग में टोटल 25,000 मुर्दों को रखा जा सकता है लेकिन किसी कारण की चलते है जहाँ इस आईलेंड में आकर फस जाता है और निकल नहीं पाता है जिसके बाद यह जहाँ किनारे पर पड़े पड़े अपने मौत के इंतजार कर रहा है ये बाद साल 2020 की जब समुद्री तुफान की चलते एक बड़ा सा कारगोशिप आयरलेंड के टेट पर जा पहुंचता है जिसमें ना तो कोई सामान थो और ना ही कोई लोग और ये भी पता नहीं चल पाया कि एशिप आया तो आया कहां से जिसे वहां के लोग इस जहांच को भूतिया जहांच कहाने लगे दोस्तो रेगिस्तान में पढ़े हुए सानों के जहांच के ढाचे को देखिए जो कई सालों से समुद्र से लगबग एक किलोमीटर दूर रेगिस्तान में पढ़ा हुआ है परसल दोस्तों यह जहां जिक खतरनाक तूफन में फसने के कारण लहरों के चप्टोन इसे समुद्र से रेगिस्तार में लाकर छोड़ दिया जो कि ये रेगिस्तार समुद्र के किनारे पर ही मौजुद था दुनिया की तीन सबसे अजीबो गरीब रेलवे ट्रैक और लाश्ट अला रेलवे ट्रैक तो रनवे की उपर बना हुआ है नमबर वन ओहायो रेलवे ट्रैक दोस्ते इस अजीबो गरी वर खतरनाक रेलवे ट्रैक को देखिए वही जहां पर एक ट्रेन को चलने के लिए सीधे रेलवे ट्रैक की जरुरत होता है लेकिन वही पर अमेरिका के ओहायो शेयर में बना ये रेलवे ट्रैक बिल्कुल तेड़ा और उपर नीचे बना हुआ है जहां से ट्रेन बहुत ही खतरनाक तरीके से गुजरता है जहां पर पूरी दुन्या में ट्रेन रेलवे ट्रैक की उपर चलता है वही जापान में एक ऐसा रेलवे ट्रैक है जहां पर ट्रेन रेलवे ट्रैक के नीचे से चलता है और इस अनो का पट्री की लंबाई लगबग 6 किलो मीटर है दुनिया की तीन सबसा जीबो करीफ ट्रैस्वर्मिंग बाईक नमबर वन ट्रैस्वर्मिंग यूए नो दोस्त आप इस अनो की इलेक्ट्रिक बाईक को देखकर ये मत समझना की ये बाईक ये की टायर पर चल रहा है लेकिन नहीं दोस्त इस बाइक को ऐसे बनाय गया है कि आप जब चाहिए इस बाइक का साइज छोटा या बढ़ा करके चला सकते हो जो की देखने में एकदम अनोखा लगता है इस खिलोने की तरह दिखने वाले बाइक को आप बिल्कुल भी हलके में मत लेना क्योंकि दोस्त इस बाइक का ताकत आपको अभी पता चल जाएगा दरसल दोस्त इस बाइक का हैंडल और सीट इस बाइक के अंदर ही मोड़ कर रखा जाता है दुनिया की तीन लावरीज जगह पर पड़े हुए कडोडो रूपे की गाडिया और लाश्ट में तो सभी गाडिया BMW निकला दोस्तो बेल्जियम के एक जंगलों में पड़े हुए इन लावरीज गाडियों को देखिए जो की लगबग 75 सालों से ऐसे ही पड़े पड़े जंग खा रहा है इन गाडियों को देखकर आपको ऐसे लगेगा की ये गाडिया ट्राफिक जाम में फच चुका तो और कभी निकल ही नहीं पाया दरसल दोस्तो दुट्य विशुईद के दोरान अमेरिकन सैनिक इन गाडियों के ऐसे ही लावरीज छोड़ कर भाग गए थे दोस्तो ये घटना है साल 2011 की जब जापान के फुकोशिमा शहर में एक नुकलियर प्लांट लीग हो जाता है और रेडियेशन की वज़े से उसके आसपास की अलाकों को खाली कर दिया जाता है और लोग अपने घर और गाडियों को लावरीज छोड़ कर भाग जाते हैं वहाँ पर आपको हजारों की संक्या में आज भी गाडिया लावरीज पढ़ा हुआ मिलेगा दोस्तो साल 2019 में बुलगेरे के एक बन पड़े गोदाम में लोगों को गैरा BMW कार लावरीज पढ़ा हुआ मिलता है जो कि कई सालों से ऐसे ही लावरीज पढ़ा हुआ था और वे सभी कार एकदम ठीक ठाक था उनमें से कुछ कारों को तो चलाया भी नहीं गया था और इस ट्रेन के उपर अपना कलाकारी दिखाने लगे जंगलों के बीचों बीच लावरीज पढ़े हुई इस ट्रेन को देखकर आप हैरान हो जाओगे क्योंकि दोस्ते इस पूरे ट्रेन को पट्री पर वैसे कव ऐसे ही छोड़ दिया गया और इस ट्रेन के कुछ डिब्बे तो पट्री से उतर चुके थे, जो कि ये ट्रेन काई सालों से ऐसे लावारिस पड़ा हुआ है, नमबर त्री ट्रेन ब्रिज, दोस्ते इस ट्रेन के डिब्बे को देखिए, जो कि जोर्जिया के एक नदी के उपर ब्रिज के रूप में काम कर रहा है, और हरानी की बात यहीं कि इस ट्रेन के डिब्बे के आसपस ना तो कोई रेलवे ट्रेक है और ना ही कोई ट्रेन, तो फिर एक ट्रेन के डिब्बे आया तो आया कहां से, दुनिया की तीन लावरीज पड़े हुए ऐरो प्लेन लास्ट वाला प्लेन तो भहुत ही भैनक तरीके से पड़ा हुआ है नमबर वन मिस पिगी दोस्तौ पत्तरों की उपर पड़े हुए इस प्लेन को देखिये लेकिन इस बीच में काफी मात्रा में रेथ होने की वज़े से कई सालों से ये प्लेन रेथ के नीचे दबा रहा फिर जब इस प्लेन के उपर से रेथ हट जाता है तो ये प्लेन लोगों को नजर आता है नमबर त्री डॉगला सूपर डीसी 3 दोस्ति इस नेवी के लावारिस पड़े हुए प्लेन को देखिए जो की फ्यूल खत्म हो जाने की वज़े से आइसलैंड के ब्लैक बीच में आकर क्रैश हो जाता है ये प्लेन लगबा 50 सालों से ऐसे ही सुनसान इलाके में लावारिस पड़ा हुआ है इससे देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं